नमस्कार, मैं HIMANSHU और आप देख रहे हैं टारगेट विथ HIMANSHU। उत्तर प्रदेश में बड़ी संख्या में ऐसे अभ्यर्थी हैं जो नई शिक्षक भर्ती की मांग कर रहे हैं। वर्तमान में कितने पद रिक्त हैं और कब तक भर्ती हो सकती है, ये हर कोई जानना चाहता है। फिलहाल इस वीडियो में कुछ महत्वपूर्ण एविडेंस के साथ हम आपसे बात करेंगे। आप यूपीटीईटी का इंतज़ार कर रहे हैं, आप शिक्षक भर्ती का इंतज़ार कर रहे हैं और ज़रूरी भी है, हर कोई चाहता है कि उसे जल्द से जल्द रोज़गार मिले और बड़ी संख्या में चूँकि उत्तर प्रदेश में पद खाली हैं तो ऐसे में हर किसी को एक उम्मीद सी लग जाती है। बात थोड़ी सी पहले से करेंगे क्योंकि इसके पहले उनहत्तर हज़ार, उसके पहले अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षकों की भर्ती हुई है। ये शिक्षा मित्रों के समायोजन रद्द होने के बाद जो रिक्त पद थे उन पर भर्ती हुई थी और ये उनका 2015 में पहली बार समायोजन रद्द हुआ था, यानी उस दौरान ही इतने पद थे जितने पर भर्ती हुई है। उसके बाद 16, 17, 18, 19, 20 इन पाँच सालों में कुछ लोग रिटायर हुए होंगे और इसके अलावा बच्चों की संख्या बढ़ने पर भी कुछ पद सृजित हुए होंगे, संख्या बढ़ी होगी। मिला जुला कर उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापकों की भर्ती में जब सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हो रही थी और कुछ समय के लिए शिक्षा मित्रों की संख्या के बराबर पदों पर रोक लगा दिया गया था भर्ती करने से, तब माननीय सुप्रीम कोर्ट ने, सरकार ने स्वयं जाकर ये कहा कि हमारे पास कितनी संख्या में पद हैं और जो सुप्रीम कोर्ट ने पद रिक्त किए हैं, जो पद रिजर्व किए हैं, उन्हें न रिजर्व किया जाए बल्कि उन्हें भर्ती कर लेने दिया जाए, क्योंकि इनके पास अभी बड़ी संख्या में पद खाली हैं और अगर भविष्य में कभी सुप्रीम कोर्ट से शिक्षा मित्रों के फेवर में डिसीजन आ जाता है तो भी वो उनके लिए मतलब पर्याप्त संख्या में पद है। हालाँकि बाद में इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने शिक्षा मित्रों की याचिका को खारिज कर दिया था, उन्हें गलत पाया था। लेकिन सुप्रीम कोर्ट में जब सरकार ने यह बात कही तो कहीं ना कहीं जो नई भर्ती की तैयारी करने वाले युवा हैं उनको एक बहुत बड़ी उम्मीद दिखी कि माननीय कोर्ट में यह बात स्वयं सरकार ने मानी है और मैं उसी का ट्रू कॉपी आपके सामने रखता हूँ। यहाँ आपको दिखाने का प्रयास कर रहा हूँ कि एक्चुअली गवर्नमेंट ने क्या कहा है। गवर्नमेंट ने कहा है कि इट इज़ सबमिटेड कि sufficient vacant post are available for the post of assistant teacher. सहायक अध्यापक के पद के लिए पर्याप्त खाली पद अभी हैं उत्तर प्रदेश में, even apart from the current advertised post of sixty nine thousand. उनहत्तर हज़ार जो पोस्ट इन्होंने एडवर्टाइज किया था उस समय, उसके अलावा भी even if the case of petitioner and are similarly, ये आपसे मतलब नहीं है, आपसे मतलब इस, इस लाइन से है कि इनके पास अभी पर्याप्त पद हैं, ठीक है। और कितने पद हैं मैं वो भी आपको दिखा दे रहा हूँ, इन्होंने ये बात भी कही है, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, ठीक है।
कि मान लीजिए बत्तीस हज़ार पद रोके गए थे शिक्षा मित्रों की वजह से, और यहाँ कहा रहा है कि extra vacant post of assistant teacher की सहायक अध्यापक की जो खाली पद है extra with the state as on date उस दिन तक, उस दिन तक इक्यावन हज़ार एक सौ बारह थे। हो सकता है आज की डेट में और भी बढ़ गए हों, ठीक है। तो उस दिन तक इक्यावन हज़ार एक सौ बारह पद रिक्त हैं which have not been advertised, जिनका अभी मतलब भर्ती एडवर्टाइजमेंट जिसका नहीं रिलीज किया गया है, और उसके लिए फ़िलहाल के लिए no recruitment process has been initiated, कोई रिक्रूटमेंट प्रोसेस इनिशिएट नहीं किया गया है। ये एकदम स्पष्ट है कि इक्यावन हज़ार एक सौ बारह पद तो फिलहाल यहाँ पर दिख ही रहे हैं, जिसका रिक्रूटमेंट प्रोसेस स्टार्ट नहीं हुआ, लेकिन आने वाले समय में ज़रूर स्टार्ट होगा, ठीक है। तो ये बहुत बड़ी बात है। हर बार मैंने आपको बताया है, आज दिखा भी रहा, दिखा भी रहा हूँ कि सुप्रीम कोर्ट में ये बात कही गई है, ये सबमिशन है स्टेट का। इसलिए आप अपनी तैयारियों को जारी रखें। अखबारों के माध्यम से बार-बार सूचना दी जाती है और हम लोग चूँकि इस भर्ती से पहले से ही जुड़े रहे हैं, क्या सरकार ने कहा है और क्या आ, मतलब वर्तमान स्थिति है, वो सारी चीज़ों का अंदाज़ा है। तो मैं बार-बार यही कहता हूँ कि अभी फ़िलहाल आपको इन पदों को देखकर तैयारी अपनी जारी रखनी है। यूपीटीटी के लिए भी फोकस करिए, मेहनत करिए, और फिर शिक्षक भर्ती भी होगी, उसके लिए भी आपको मेहनत करना है, क्योंकि चुनावी वर्ष आने वाला है। तो सरकार भी चाहेगी कि इन पदों पर भर्ती करके युवाओं से, युवाओं का जो मन जीता जाए, और हर किसी की अपनी एक इच्छा होती है, गवर्नमेंट का भी कोई कुछ ना कुछ इंटेंशन होगा, आप समझ रहे हैं। फ़िलहाल के लिए यही आपको महत्वपूर्ण जानकारी देनी थी। अपनी तैयारी आप जारी रखिए। हो सकता है आप अभी नए हों, आपने पहले कभी परीक्षा नहीं दी हो, भर्ती में शामिल नहीं हुए हों, तो आपके लिए और कठिन चुनौती होने वाली है, क्योंकि आपको कंपटीशन ऐसे लड़कों से देना है जो पिछली भर्ती में थे, जो कुछ अंकों से रह गए हैं, अब और दुगनी तैयारी के साथ वो आएँगे। तो कहने का मतलब यह है कि अपने आप को आप बेहतर बनाने की कोशिश करते रहिए, ताकि आने वाले समय में आप भी नौकरी पा सकें। इस संबंध में जो भी महत्वपूर्ण अपडेट होगा आपको दिया जाएगा। जुड़े रहें चैनल से। धन्यवाद।